अगर मैं आपसे कहूं कि धूनी ने टीट्विश्वकप जीतने के लिए एक फॉर्मूला अपनाया था और इसी के दम पर उन्होंने विश्वकप जीता था तो क्या आप मानेंगे टेंशन लेने का नहीं बलकि देने का ये फॉर्मूला था और उस समय काम भी कर गया इस बात का खुलासा भारते टीम के पुर्व मैनेजर लालचंद राजपुत ने किया है लालचंद राजपुत ने बताया कि साल 2007 के टीट्विश्वकप में धूनी का ये मूल मंत्र था कि टेंशन लेना नहीं है बलकि विपक्षी टीम को टेंशन देना है गोड़तलब है कि धोनी की कप्तानी में साल 2007 में टीम इंडिया ने टीट्विश्वकप जीता था उस वक्त टीम इंडिया के मैनेजर थे लालचंद राजपुत लालचंद राजपुत ने बताया कि साल 2007 के टीट्विश्वकप में अमेस धोनी सौथ अफ्रिका में काफी र राजपूत ने एक वेबसाइट से बात करते हुए कहा कि किसी भी टीम के रूप में ड्रेसिंग रूम का माहल अच्छा होना चाहिए जहाँ पर खिलाडी को किसी भी तरीके का दबाव महसूस ना हो और वो मोटिवेट रहे व्र्ड कप में हमारी ठीम थी टेंशन लो मत टेंशन दो लालचंद राजपूत ने आगे कहा कि उस व्रकूत में धोनी ने भारते टीम की खिलाडियों से कहा था कि आप ये मत सोचो की लोग आपके बारे में क्या कहते हैं आप सिर्फ और सिर्फ अपनी ताकत पर भरोसा रखें राहुल द्रविड की कप्तानी के बाद धोनी को टीम इंडिया की कमान दी गई थी और उन्होंने उस विश्वकप में कमाल भी कर दिखाया था आपको बता दे कि लालचंद राजपुत ने आगे बताए कि धोनी में ये आदत थी कि अगर वो किसी भी खिलाडी में थोड़ी सी भी कम छमता देखते थे तो उसे जादा मौका दिया करते थे उन्होंने भारते खिलाडियों की मानसिक्ता को बदल दिया और इसके साथ ही वो आगे बढ़े और आज वो भारत के महान कप्तान भी है इस खबर में बस इतना ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रहे हो वन इंडिया हिंदी के साथ